हर हर महादेव दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आप लोगों को पंडित प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए गए कुछ विशेष उपाय बताएंगे, जो कि सिर्फ आपको सबसे पहले जो आप लोगों को उपाय करना है वह आप लोगों के घर परिवार में सुख और शांति को बढ़ाने के लिए करना है और अपने घर परिवार पर भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए करना है। उपाय को करने से आपकी किसी भी प्रकार की अगर कोई विशेष मनोकामना है तो वह पूर्ण हो जाएगी। इस उपाय में आपको पांच सामग्रियों की आवश्यकता होगी जिससे आपका यह उपाय पूर्ण होगा। इसके साथ में आपको पांच आटे के दीपक भी तैयार करने हैं, जिनके अंदर आपको गोलबाती रखकर शुद्ध देसी गाय का घी डालना है। यह पांच सामग्री कुछ इस प्रकार से हैं। पांच मूंग के दाने, पांच काली तिल, पांच सफेद फूल, पांच कमलगट्टे, पांच काली मिर्ची। यह पांच सामग्री आपको पांच पांच मात्रा में लेकर आना है और रविवार के दिन दोपहर को बारह बजे आपको यह सारी चीजें भगवान शिव जी के मंदिर लेकर जाना है और एक एक करके पांचों सामग्रियां भगवान शिव जी पर चढ़ाना है। उसके बाद में आप भगवान शिव जी के सामने झोली फैलाकर अपने मन की कामना जो आप भगवान से मांगना चाहे वह बोल सकते हैं। उसके बाद में आप जो अपने साथ ग्यारह आटे के दीपक तैयार करके लेकर आए हैं, इनको आप जलाकर एक एक करके भगवान शिव जी के सामने रख दीजिए। उसके बाद आप भगवान से प्रार्थना करके अपने घर वापस जा सकते हैं। और अब शाम के समय प्रदोष काल में आपको एक चौमुखी दीपक तैयार करना है जो कि आटे का ही होगा और शुद्ध देसी गाय का घी आपको उसके अंदर डालना है। पर इसमें जो आप बात ही रखेंगे वह दो लंबी बाती रखेंगे, क्योंकि यह दीपक आपको चार मुख वाला बनाना है जो कि चार जगह से जल सके। इस दीपक को तैयार करके आप भगवान शिव जी के मंदिर पहुंचकर भगवान शिव जी के शिवलिंग के सामने जो भगवान शिव जी की चौखट होगी, उस चौखट के बिल्कुल बीचों बीच शिवलिंग के सामने आपको यह चौमुखी दीपक जलाकर रख देना है। अब इस दीपक को रखने के बाद आप भगवान शिवजी से अपने मन की कामना बोल सकते हैं और प्रार्थना कर सकते हैं और यह उपाय यहाँ पर पूर्ण हो जाता है। इस उपाय को करने के बाद आपके घर परिवार में कोई दुख हर समस्या नहीं आ सकती है। दूसरा उपाय, इस उपाय को करने से अगर किसी व्यक्ति के शरीर में कोई गंभीर रोग और बीमारी है या शरीर में किसी प्रकार का कष्ट है तो वह ठीक हो जाएगा। इस उपाय में आपको दो चीजों की आवश्यकता होगी।
सफेद दूर्वा एक लोटा जल। अब आप लोग यह सोचेंगे कि सफेद दूर्वा आपको कहां पर मिलेगी, तो आप लोगों ने देखा होगा कि जहां पर हरी दूर्वा लगी हुई होती है उसी में कहीं बीच में आपको सफेद दूर्वा भी मिल जाती है। इस उपाय को घर का कोई भी व्यक्ति कर सकता है और इस उपाय को करते समय आपको अवधूतेश्वर महादेव और कुंदकेश्वर महादेव का नाम जरूर लेना है। इस उपाय में आपको सुबह सुबह सफेद दूर्वा और एक लोटा जल लेकर भगवान शिव जी के मंदिर पहुंचना है। मंदिर पहुंचने के बाद आपको सबसे पहले भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर यह सफेद दूर्वा को अवधूतेश्वर महादेव और कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर चढ़ाना है। उसके बाद एक लोटा जल एक धारा से भगवान शिव जी पर चढ़ा देना है। उसके बाद में यही शिवजी पर चढ़ा हुआ कुछ जल का भाग जलाधारी से अपने लोटे में झेल लेना है और जो सफेद दूर्वा अपने भगवान शिवजी पर चढ़ाई है उसे भी वापस अपने घर लेकर आ जाना है। सबसे पहले घर आकर जो आप जलाधारी से जल लेकर आए हैं, इस जल को उसी व्यक्ति को पिला दीजिए जिस व्यक्ति के लिए आप यह उपाय कर रहे हैं। उसके बाद में आप जो सफेद दूर्वा वापस लाए हैं, इस दूर्वा को एक कटोरी के अंदर शुद्ध जल भरकर उसे जल के अंदर डाल दीजिए और इसका जल उस व्यक्ति को प्रतिदिन सुबह दोपहर शाम आधा चम्मच देते रहिए। यही जल इसी तरह आपको एक से डेढ़ महीने तक उसे व्यक्ति को पिलाना है। एक से डेढ़ महीने के अंदर आप देखेंगे उस व्यक्ति के शरीर में जो भी रोग और बीमारी होगी, जो भी कष्ट होगा, वह सब धीरे धीरे करके ठीक हो जाएगा। यहाँ पर यह उपाय पूर्ण हो जाता है। तो दोस्तों, आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।